मुझे लगता है, हम इन चुनाओं में बहुत अच्छा करेंगे, मीजोराम में भी, मैं अभी जा रहा हूँ, काफी पॉजिटिव महौल है, और जेनरली, लोगों में गुस्सा है, एक दो कारण है, बेरोजगारी, महेंगाई, और जो इनिक्वालिटी बढ़ती जा रही है, इसे लोग अमीर होते जा रहे हैं, देश के पूरे एसेट उनके हाथ पड़ रहे हैं, और किसान हैं, मजदूर हैं, वो गरीब होते जा रहे हैं, यह सब को दिख रहा है, तो इसलिए हम प्रेपरेशन कर रहे हैं, कास सेंस्स हमारा फाउंडेशन है, मगर जो राजिस्तान म के लिए यह कर रहे हैं, जो इनका सोशल सेक्योरिटी का स्ट्रक्चर है, वो हम इसको नैशनल लेवल पर इंप्लिमेंट करने की प्लैनिंग कर रहे हैं, हमारी सोच है कि जो नरेंदर मोधी जी और बीजेपी ने नफरत, हिंसा और डर का विजिन दिया है, हम देश को मोहब पत, रिस्पेक्ट और भागिदारी का विजिन दें, और मुझे लग रहा है कि देश का जो मूड है, वो बिलकुल बदल चुका है, और ये बात अभी बीजेपी वालों को समझ नहीं आई है, मगर कुछी दिनों में उनको आस्ते आस्ते ये बात समझ आ जाएगी, कि जो उ उन्होंने नफरत फैलाई है, जो उन्होंने इंस्टिटूशन पर आकरमन किया है, लोगों को डराया है, धमकाया है, नफरत फैलाई है, वो इस देश को अच्छा नहीं लगा है